हेलो फ्रेंड्स, मैं अपूर्वा और मेरे किचन में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। मैं बनाऊंगी Jodhpur ke Prasidh Bread pakode, जो आप सबको बहुत पसंद आएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। ब्रेड पकौड़ों में हमें किस किस चीज़ की आवश्यकता होगी मैं आपको बता देती हूँ। थोड़े फ्रोजन मटर लिए हैं, आप फ्रेश मटर भी ले सकते हैं। से पाँच कटी हुई हरी मिर्ची ली है, थोड़ी कूटी हुई अदरक ली है, से छः लहसुन की कलियां जिसे मैंने कूट ली थी, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, वो धनिया जिसे मैंने दरदरा कूट लिया था, थोड़ी अजवाइन ली है हाफ टी स्पून के करीब, लाल मिर्ची पाउडर के अनुसार नमक, दो चम्मच मैजिक मसाला, एक चम्मच अमचूर पाउडर, थोड़ा हरा धनिया पत्ती, कस्तूरी मेथी, थोड़ा सूखा हुआ पुदीना, बॉयल किए हुए आलू, आधा केजी बेसन जिसे हमने छान लिया था। और अब हम आलू को पहले मैश करेंगे। वुडन मैशर लिया है, आपके पास अगर मैशर ना हो तो आप हाथ से भी मैश कर सकते हैं। आलू को हमें पूरी तरह से मैश नहीं करना है, इसे थोड़ा मोटा-मोटा ही मैश करेंगे। हमारे मैश हो गए हैं और अभी हम बनाएंगे स्टफिंग। इस पर हमने कढ़ाई चढ़ा दी है और अभी हम इसमें डाल देंगे थोड़ा रिफाइंड ऑयल। ऑयल गर्म होने के बाद हम इसमें डाल देंगे थोड़ा हींग। हींग को हम थोड़ा फ्राई कर लेंगे। सबसे पहले हम फ्राई करेंगे कूटा हुआ लहसुन, इसे थोड़ा फ्राई करेंगे। ये थोड़ा फ्राई हो गया है। हम डाल देंगे फ्रोजन मटर, आप चाहे तो फ्रेश मटर भी डाल सकते हैं। और इसे भी थोड़ा फ्राई कर लेंगे। कटी हुई हरी मिर्ची भी डाल देंगे और इसे भी फ्राई कर लेंगे। अदरक का पेस्ट भी हम डाल देंगे और इन सबको अभी फ्राई करेंगे। सभी चीज़ों को हमने पाँच मिनट फ्राई कर लिया है और अभी हम डालेंगे दो चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, कुटा हुआ साबुत धनिया, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक, एक टीस्पून आमचूर पाउडर, टीस्पून मैजिक मसाला। पकौड़ों में बहुत ही अच्छा टेस्ट बनता है और इन सबको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। मसालों को हमने पाँच मिनट फ्राई किया है और अभी हम इसमें डाल देंगे कस्तूरी मेथी।
साथ ही डाल देंगे सूखा हुआ पुदीना की पत्ती, थोड़ा फ्रेश हरा धनिया। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करते हुए फ्राई करेंगे करीब दो मिनट के लिए। सभी चीज़ें अच्छे से फ्राई हो गई है और अभी हम इसमें डालेंगे मैश किए हुए आलू और अच्छे से थोड़ा मैश करते हुए इन्हें फ्राई कर लेंगे। सभी चीज़ें अच्छे से फ्राई हो गई है और गैस की फ्लेम हम कर देंगे बंद। अभी हम इसे ठंडा होने के लिए एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर देंगे और अब इसे ठंडा होने देंगे। उसके बाद हम इसकी बॉल्स बनाएंगे। पकौड़ों की कोटिंग के लिए हम बेसन को तैयार करेंगे। तो ये हमने बेसन लिया है और इसमें थोड़ा नमक ऐड किया है, थोड़ी अजवाइन भी ऐड कर देंगे। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे ताकि इसमें कोई लम्स नहीं रहे। जैसे जैसे हमें पानी की आवश्यकता होगी वैसे वैसे हम इसमें ऐड करते जाएंगे। हमें एक पतला घोल बनाकर तैयार करना है। बेसन में किसी भी तरह का कोई लम्स नहीं रहना चाहिए। और बेसन को हम 10 से 15 मिनट तक ऐसे ही फेंटते रहेंगे कि बेसन में फ्लफीपन आ जाए। बेसन का बैटर बनकर तैयार हो गया है। इस तरह का बैटर हमें चाहिए। और अभी हम इनकी बॉल्स तैयार करेंगे। थोड़ा-थोड़ा मसाला लेकर हमें इनकी बॉल्स तैयार करनी है। इसी तरह से हम सभी बॉल्स बनाकर तैयार कर लेंगे। सभी बॉल्स बनकर तैयार है। टोटल बनी है 22 बॉल्स। इस पर हमने लोहे की कढ़ाई चढ़ा दी है और अभी हम इसमें डाल देंगे रिफाइंड ऑयल। ऑयल हम इतना डालेंगे कि पकौड़े अच्छे से फ्राई हो जाए। और अब हम ऑयल को गर्म होने देंगे। और ये हमने वाइट वाली बड़ी साइज़ की ब्रेड ली है और अभी हम इसे पानी में डिप कर लेंगे। की सहायता से इसका सारा पानी हम स्लाइडली निकाल देंगे। हल्के हाथ से ही ब्रेड को दबाकर पानी निकालना है, वरना ब्रेड टूट सकती है। और अभी हम स्टफिंग को ब्रेड में भर देंगे। एक बॉल उठाएंगे और ब्रेड को राउंड में पैक कर देंगे। हल्के हल्के हाथ से हमें दबाकर इसे राउंड राउंड में घुमाना है। तो इस तरह से सभी बॉल्स हम बनाकर तैयार कर लेंगे। सभी बॉल्स को हमने बनाकर तैयार कर ली है और इधर ऑयल भी गर्म हो गया है। हम बेसन का बैटर लेंगे और इसमें एक बॉल्स डालेंगे और इसको अच्छे से बेसन से कोट कर लेंगे और इसे ऑयल में डाल देंगे।
जितने बॉल्स कढ़ाई में आएँगे, उतने बॉल्स हमें डालने हैं। इसी तरह से बेसन में बॉल्स को डिप करके अच्छे से कोट करना है और फिर उसको कढ़ाई में छोड़ना है। और इन्हें चारों तरफ़ से उलट पुलट करते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक हम इनको फ्राई करेंगे। और स्पैचुला की सहायता से इनके ऊपर भी थोड़ा थोड़ा करके ऑयल डालते रहेंगे। ये नीचे से थोड़े फ्राई हो गए हैं तो अभी हम इनको पलट देंगे। चारों तरफ़ से इसी तरह उलट पुलट करते हुए फ्राई कर लेंगे। ये गोल्डन ब्राउन हो गए हैं तो अभी एक एक करके हम इनको निकालेंगे। एक छलनी में डाल देंगे ताकि इसका एक्स्ट्रा ऑयल जो है वो निकल जाए। इसी तरह सभी पकौड़े हम बनाकर तैयार कर लेंगे। सभी पकौड़े हमारे बनकर तैयार हैं। टेस्टी से गर्मा गर्म Bread pakode हमारे बनकर तैयार है। बाहर से क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट। ब्रेड पकौड़ा मैं आपको कट करके दिखाती हूँ। बहुत ही टेस्टी Bread pakode बने हैं। आप देख सकते हो अंदर से भी कितनी अच्छी बेसन की इसमें कोटिंग हुई है।
इन्हें आप इमली की खट्टी मीठी चटनी, ग्रीन चटनी या फिर टोमेटो केचप के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं।
मेरी रेसिपी पसंद आती है तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। बेल आइकन का बटन ऑल पर सेट कर दीजिए ताकि मेरी जो भी नई रेसिपी आएगी वो सबसे पहले आप तक पहुँचे। Thank you watching for my video.